दर्मशाला पुलिस ने गुफ्त सूचना के अधार पर बड़ी कार्यवाई करते हुए 1 किलो 76 ग्राम चरस्त ब्रामत की है। इस दोरान जब उस नंबर की आल्टो कार जब नाके से होकर गुजरने लगी तो पुलिस ने उन्हें रुकने का इशारा किया। ले लिया है और आगामे कारेवाई शुरू कर दी है। इसकी पुस्टी करते हुए दर्मशाला पुलिस स्टेशन के स्चो राजिश कुमार ने बताया कि दर्मशाला में तीन व्यक्तियों के खिलाप NDPS केस पंजिगरित हुआ है। उन्होंने बताया कि तीनों व्यक्ति जिला कुल्लो के रहने वाले हैं। उन्होंने बताया ये तीनों व्यक्ति शिला चौक से धर्मशाला के तरफ औल्टो गाडी में आ रहे थे। तो उनके थाने का स्टाप बहा मौजूद था। उन्होंने उस गाडी को रोका तो पाया कि ड्राइवर के पीछे एक कपल बैठा हुआ था। उनके पास ही पड़ा मादग पधारत प्रापत हुआ जिसका जब बजन किया गया तो एक किलो चेहतर ग्राम निकला। थाना परवारी ने बताया कि तीनों के खिलाप NDPS धारा 20 और 29 लगाई गई है। भलवड़ा गए। तो रूप भलवड़ा गए कान पुछने के वहाँ पे उनकी गाड़ी को रुका गया और उनसे पूछा गया नाम पता पूछा गया तो एक विक्ति उस गाड़ी में आगए वैठा हुआ था जुचा लग था और उनका एक कपल जिसने एक और एक मरत था कपल जलूग रहने वाले तो एक नगर का रहने वाले तो इन जो कपल था पीछे बैठा हुआ इनके साथ ही गाड़ी में कोई एक मादर के ब्रावंद हुआ तो कौन कौन सी सेक्शन लगाई गी है तो इसमें धरा बीस और उनतिस एंटीर सेक्ट की लगाई गई गई है तर झाल सेट की झाल सेट तो कर तो इसमें हुआ है